समाधान।
भ्राता जी, आप हमेशा एक बात कहते हैं कि परमात्मा भी सुप्रीम टीचर हैं, सुप्रीम शिक्षक हैं, तो वो कैसे शिक्षा देते हैं, उनके सिखाने का, समझाने का क्या तरीका है, ये भी हम विशेष आज शिक्षक दिवस पे जानना चाहेंगे।
परमात्मा को ज्ञानदाता, विद्या द्रविणम, विद्या देने वाला, ज्ञान का सागर, दिव्य बुद्धि देने वाला, ये आम मान्यताएं हैं हमारी फिलोसफीज में। माताएं भी भगवान से ये प्रार्थना करती हैं, भगवान मेरे बच्चे को अच्छी बुद्धि दे दो, विद्या दो इसे। तो भगवान ज्ञान का सागर है, वो इस सृष्टि का बीज रूप भी है, इसलिए उसके पास संपूर्ण ज्ञान है और उसका ज्ञान उसके लिए तो नहीं हो सकता, तो वो इस धरा पर आकर अपना ज्ञान सबको देते हैं। इसलिए लोग उसे कहते हैं, हे प्रभु मुझे एनलाइटेंड करो, मेरे चित्त को प्रकाशित करो, मेरे अज्ञान अंधकार को समाप्त करो। तो वो आते हैं। और मैं अब कहूँगा, मेरा ये संदेश भी रहेगा आज के शिक्षक दिवस पर सारे संसार को, केवल शिक्षकों को ही नहीं, कि इस समय भगवान परम शिक्षक बनकर इस धरा पर उपस्थित है और वो सुप्रीम टीचर बनकर पढ़ा रहे हैं। हमने सम्मुख उनसे पढ़ा है, इसलिए वो हमें भी कहते थे यू आर गॉडली स्टूडेंट, तुम्हें ये खुशी रहनी चाहिए। लोग तो स्टूडेंट होते हैं लेकिन तुम गॉडली स्टूडेंट है वो, and your godly student life is the best life in this world. तो भगवान परम शिक्षक बनकर आए हुए हैं, उन्होंने हमें अपना संपूर्ण ज्ञान दिया है। वही ऐसा शिक्षक है जो मनुष्य को विद्यावान बना देता है कि जो विद्या है वो जीवन में आ जाए, उसके ज्ञान को गीता ज्ञान भी कहा जाता है। तो निराकार परमात्मा ने प्रजापिता ब्रह्मा के द्वारा सामने बैठकर संपूर्ण गीता ज्ञान दे रहा है। हम तो केवल ये सुनते आते थे कि अर्जुन को गीता ज्ञान दिया था, हम भी बचपन में सोचा करते थे अर्जुन को दिया था। वाह, भाग्य मिला हमें कि भगवान से सम्मुख, बिल्कुल सम्मुख बैठकर गीता ज्ञान सुनने का। यही सत्य है और यही हम कहने जा रहे हैं कि सबको ये स्वर्णिम अवसर, ये सर्वश्रेष्ठ भाग्य मिल रहा है। सबको मोस्ट वेलकम है, सब आएं और परमात्मा परम शिक्षक से सत्य ज्ञान प्राप्त करें और देखें भगवान कैसे बोलता है, वो कैसे पढ़ाता है, उसकी पढ़ाने की शैली क्या है। तो सचमुच ये शिक्षा मनुष्य को डिवाइन बना देगी, महामानव बनाएगी। तो मैं अपने सभी शिक्षकों को कहूँगा कि अपने परम शिक्षक से भी नाता जोड़ लें, उसकी शिक्षा भी ले लें और अपनी शिक्षा के साथ उसकी शिक्षा को जोड़कर जब शिक्षा देंगे तो आपकी शिक्षा इस देश को सबसे महान बना देगी।